नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी है कमिया। अमित और राशि एक ही कॉलेज में पढ़ा करते थे। वहाँ अमित को उससे प्रेम हो गया था। दोनों एक दूसरे को बहुत चाहते थे। अमित ने मन ही मन सोच लिया था कि वह शादी करेगा तो राशि से, नहीं तो नहीं करेगा। राशि बहुत ही खूबसूरत लड़की थी, वह भी उसको बहुत पसंद करती थी। दोनों ने शादी के लिए मन बना लिया। फिर कुछ समय बाद दोनों ने शादी कर ली। दोनों की ज़िंदगी बहुत प्यार से गुजर रही थी। अमित उसे बहुत चाहता था और उसकी खूबसूरती की हमेशा तारीफ़ किया करता था। लेकिन कुछ महीने बाद राशि चर्म रोग से ग्रसित हो गई और वह बहुत परेशान रहने लगी। अमित ने बहुत से चर्म रोग के डॉक्टर को दिखाया पर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। अब धीरे धीरे उसकी खूबसूरती जाने लगी। खुद को इस तरह देख राशि मन ही मन डरने लगी कि यदि वह बदसूरत हो गई तो उसका पति उससे नफरत करने लगेगा। राशि उसकी नफरत बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। इस बीच एक दिन अमित को किसी काम से शहर से बाहर जाना पड़ा। काम ख़त्म कर जब वह घर पर वापस लौट रहा था तो उसकी बस का एक्सीडेंट हो गया। उसमें उसकी काफ़ी चोट आई और आंखों से दिखना बंद हो गया। उसको अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां पर डॉक्टर ने देखकर बताया कि यह अपनी आंखों से नहीं देख सकेगा। राशि ने कहा, ऑपरेशन करके देख लीजिए, शायद कुछ देख सकें। डॉक्टर ने कहा, अब वह कभी भी नहीं देख पाएगा। अमित ने जब यह सुना कि एक्सीडेंट में उसने अपनी दोनों आंखें खो दी तो वह पूरी तरह टूट गया। तभी राशि ने अमित से कहा, तुम चिंता मत करो, मैं हूं ना, सब ठीक हो जाएगा। राशि ने अमित को हौसला दिया, लेकिन वह अपने को बहुत कमज़ोर महसूस कर रही थी। फिर भी हालात का सामना करते हुए उन दोनों की ज़िंदगी समान तरीके से बढ़ती रही। समय गुजरता रहा और राशि अपने चरम रोग के कारण उसने अपनी खूबसूरती पूरी तरह गंवा दी थी। वह बहुत बदसूरत हो गई, लेकिन अंधे पति को इस बारे में कुछ पता नहीं था, इसलिए इसका उसके खुशहाल वैवाहिक जीवन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। वह उसे उसी तरह प्यार करता रहा। एक दिन राशि की मौत हो गई। अब अमित अकेला हो गया। वह बहुत दुखी था। वह शहर को छोड़कर जाना चाहता था। उसने अंतिम संस्कार की सारी क्रियाविधि पूर्ण की और शहर छोड़कर जाने लगा। तभी एक आदमी ने पीछे से उसे पुकारा और पास आकर कहा, अब तुम बिना सहारे के अकेले कैसे चल पाओगे? इतने साल तो तुम्हारी पत्नी मदद किया करती थी। अमित ने जवाब दिया, दोस्त, मैं अंधा नहीं हूँ। मैं बस अंधा होने का नाटक कर रहा था, क्योंकि यदि मेरी पत्नी को पता चल जाता कि मैं उसकी बदसूरती देख सकता हूँ तो ये बात उसे उसके रोग से ज़्यादा दर्द देती। इसलिए मैंने इतने साल अंधे होने का दिखावा किया। वह बहुत अच्छी पत्नी थी, मैं बस उसे खुश रखना चाहता था। और वह यह कहकर वहाँ से चला गया। दोस्तों, हमें इससे एक सीख मिलती है, खुश रहने के लिए हमें भी एक दूसरे की कमियों के प्रति आंखें बंद कर लेनी चाहिए और उन कमियों को नज़रअंदाज कर देना चाहिए। दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी? अगर ये कहानी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, ताकि मैं आपको और नई नई kahaniya लाकर सुना सकूं। धन्यवाद दोस्तों।